हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग वेलकम तू माई न्यू व्लोग आज आपको मैं बताना चाहरा हूं कि मैं आपने बच्चों के लिए न्यू स्कूटी लेने जा रहा हूं क्योंकि मेरे बच्चे अभी मेरे बेटा 18 का हो चुका है मेरे बेटी नाइन्थ के लिए उनकी स्कूटी के लिए स्कूटी की बहुत जरूरत है पहले मेरा विचार में अपने लिए बुलिट लेना चाहता आपको बताना चाहरा रहा लेकिन अभी बच्चों की study को देखते हुए मैं अचीने हैं सकूटी ठीक रहेगी और हम कोटी पे घर का कुछ समान भी ला सकते हैं तो देखते हैं मिलते आपको शोरूम पे जाके देखते हैं कैसा क्या कलर कमेंट बोक्स में बताइएगा कि कैसा कलर लेना चाहिए हमें चलो फिर चलते हैं शोरूम पे चलते हैं और देखते हैं कौन सा कैसा कलर हमें पसंद आएगा देखते हैं मिलते आपको शोरूम पे अब देखते हैं स्कूटी कौन सी पसंदाती है में जैसा कि आप देख रहे हैं हम बेट कर रहे हैं अपनी स्कूटी का डिलिवरी का पर पर्फॉर्मेंटी पूरी हो चुकी है और अभी हमारी स्कूटी त्यार हो के आने वाली है और अब पांच यह दस फिर इंड़मेंट डिलिवरी हो प्लेके हुमें लेट करेंगे और अब लोगी है और अब बूंत से हीकर लेके जा रहे हैं कैसा लगा आपक्स दखका अध्र को दृए तरह बाई, दो बाई, वर्टा ने ले लेकर से दरबने कर दूपे है, वर्टी की डेलिवरी अने ले ली ए, अब हम जारें कर दूपी तरफ, पहले तरफ दर जारें तरफ पहले, तर पहले तर देल वरवाएंगे, तर भी शोरूम से 8-10 km तक का ही पेटरोल मिलता है, अब हम आइक, तरही बदक्yn तरहे है, तरही है वतकता सुआ आए हम कर दो अगज झाल जॉज लॉडना उब शॉडना जार दो अगजना जॉट खॉबारा जॉटी हो तो सिर्ग दोना तो सिर्गष का जोगे जॉडना जॉबार। a few moments लगए कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो । फ्यू इंचिस लेटर वालो दोस्तों फाइनली आपने आज देखा होगा कि हम फाइनली अपने यहां पर कर पे अपनी स्कूटी ले आए हैं नई स्कूटी दिन पर बड़ा भाग दोड़ बरा रहा हमारा मंदिर में पूजा अरचना भी गर वाली है हमने लद्डू गोपाल की क्रिपा से हमारे घर में नई स्कूटी का आगमन हुआ है थैंक्स पर वाचिंग लाइक और शेयर कीजिएगा ज़्यादा ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए मिर झाई बर्चना नई स्थाष्यादा ज़्यादा ज़्यादा भा א। इन से घयर कीजिए ज़्यादा ज़्यादा ऑोणी Yeah, I'm about to fade away Cause every time I wake up I feel like it's Monday Something's goin' wrong with all the chemicals up in my brain All of a sudden, I don't look at anything the same way Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray I'm sorry that I'm so inconvenient, okay Just let me be me, and I'll stay out of your way I can see the way you look at me, I'm such a disgrace I never really ask to be brought into this place You wanna love me, well then baby